कि अब नमस्ते जिस अबीको आज हम बनाएंगे जटपट बनने वाली लंच रेसीपी जिनने आप टिपन में भी दे सकते हैं और शुप की सबजी की तरह सबर भी कर सकते हैं पांच बनाएंगे तो चलिए देख लेते हैं फिर्स्ट रेसपी तो पहली रेसिपी बनाना बहु थोड़ा सा हींग डालेंगे हर इमिर्च काट के डाल दिया है मैंने दो आप अपने स्वादन स्वाद डाल सकते हैं और प्यार डाल दिया है बारीक काट के आप पीस के भी डाल सकते हैं लेकिन सुबह सुबह इतनी जल्दी होती है कि पीशना इतना कोशिस करते हैं कि कटिंग से काम चल जाए और बारिक बारिक काटके ही मैं इसमें डाल दूंगी टमाटर यह मैंने चोपर से कर लिये हैं जिससे चोप करते हैं सब्जी मिक्सी में नहीं पिसे हैं तो बारिक कट गए हैं पिसे नहीं है तो अससे जब यह यह पानीर की भुजी तो आप इस तरह मसालों को अच्छे से बून ले जब तक बिल्कुल अच्छे से सोप्ट न हो जाएं टमाडर पानी डालना चाहे तो एक बून डाल सकते हैं वैसे बिना पानी के भी मंदी का आप पकाएंगे तो यह हो जाएगा और यह पांच मिनिट में बनने वाली सब्जी है अब इसमें मैंने बिल्कुल बारीक बारीक काटके पनीर डाल दिया आप चाह कि एक मिनिट बाद देख सकते हैं पच्छे से बोई ला गया और सब्जी लगबग हमारी तयार होगी है बिल्कुल बन के और इसमें आप में एक चमल डाल दूगी फ्रेस मलाई ताजे दूद्ध पर से मैंने ली थी और यह हमारी सब्जी लंच में सर्व करने के लिए तया डिलीशस आईए खाईए बनाईए बताना मुझे कि कैसी बनी और आपको कैसी लगी यह रैसेपी तो चलिए अब नेक्स्ट रैसेपी देख लेते हैं कि नेक्स्ट हमने क्या बनाया है नेक्स्ट हम बनाएंगे आलू सिम्ला मिर्च अब बहुत ही अच्छे बनेंगे पांच मिर्ट में बनके तयार हो जाता है बिल्कुल क्रण्ची से इसके लिए हम कढ़ाई ले लेंगे छोटी उसमें ओईल डाल देंगे और यह सब्जी चार आदमी खा सकते हैं मैं इतनी बना रही हूँ आप अपने इसाब से कम यह ज्यादा बना सकते हैं जीरा डाल देंगे जीरा ब्राउं होने के बाद हींग डाल देंगे और हींग सभी सब्जियों में इंपोर्टन्ट होता है थोड़ा सा द्रक डाल वर प्यास दाल देंगे बारिक सब 나서 है मैंने के दिए कटा के लिया कétait जब टक नहीं नहीं लिए जब तक अलू से सब भूल में कि आप पकाना है तो हिला हिला के बार-बार देखो यह आलू थोड़े से सुफ्ट हो गया है अब इसमें में डाल दूँगी हल्दी मिर्च सुक्का धनिया और मिक्स करूँगी अच्छे से ताकि मसाले भी थोड़े भुन जाएंगे आलू के साथ और अब इसमें में डाल दूँगी सिम्ला मिच इसमें पानी की बिल्कुल जरूरत नहीं है सिम्ला मिच थोड़ा सा पानी छोड़ देंगी तो उसमें यह आलू पक जाएंगे प्रोपर तरीके से अब देखो अब कितन बस चेक करते रहेंगे और ढखके पकाते रहेंगे आलू भी पक गए हैं मैं भी आपको दिखाती हूं देखो आराम से कट पा रहे हैं कि देखो बिल्कुली कट रहे हैं तो आलू अब पक चुके हैं हमारे अब इस समय में इसमें डाल दूंगी एक टमाटर काटके मोटा मोटा समय ने काट लिया है और यह टमाटर अब थोड़ा सा सोफ्ट हो जाएगा तो इसमें कहीं कहीं रेड कलर दिखाई देगा तो यह बहुत अच्छी सब्जी लगेगी इसे भी हम डख के दो मिनट के लिए पका लेंगे और सब्जी में मैंने नमक भी डाल दिया था आपको सायद दिखाई नहीं दिया तो अब चेक कर लेना दुबारे से और यह थोड़ा सा लास्ट में डाल देंगे इसमें गरम मसाला और ह अधनिया और मिक्स करेंगे तैयार है देख लेसे हैं तीसरी सब्जी यह भिंडी बेसन वाली भिंडी इसके लिए हमने एक पैन लिया है उसमें ओईल डाल लिया है इसमें डालेंगे माजवाइन थोड़ा सा हींग डालेंगे और दोनों को भूनने देंगे अच्छे सा थोडा सा ब्राउन सा होने देंगे को कि ढाल देंगे अरे मेंका तिक पन थोड़ा कम हो जाता है भी प्याज कातके लिए मैंने दो ईनहें भी थोड़ा सा ट्रांस्पेरेंट कर ले प्याज को एक साइड कर देंगे, इधर डाल देंगे, हल्दी, शुक्हा गड़ब मसाला, वो सोरीधनिया, लालमिज, और यह डाल गींगे, इसमें एक चमच बेसन, बेसन के साथ इन मसालों को भी जो इधर साइड में वील आ गया है इसमें हलका सा इसको हम भून लेंगे ताकि बेसन का कच्छा पन भी निकल जाए और मसालों का भी उस साइड प्याज थोड़ी सी भून रही है और तब तक हम इने अच्छे से एक चमच बेसन है बहुत बिंडी स्वादम स्वारव नमक डाल देंगे इसमें मसाले आप अपने हिसाब से डाल सकते हैं कमिया ज्यादा जैसे भी आप खाते हैं और यह भाप में ही पक जाएंगे इसमें भी पानी की कोई जरुरत नहीं है देखो बिंडी का कितना अच्छा सा कलार हो गया है बनके कreya तैयार होगी एक टेपिते इसी बिंडी के और यह तैयार है लन्च में देने के लिए आप साइड डिस की तरह भी स्तमाल कर सकते हैं देखो मैं पायल के लंच माने मैं डे घैसा को देखने में यहमसी हए झालिए अबлемश हुले बना लेन लेते हैं पौड नमबर की डिस पौर्ट नमबर की डीस है बीन्स और आलो आलो बीन्स की सुख की सब्जी इसके लिए हम फिर से कड़ाई लेंगे oil डाल लेंगे कड़ाई में oil गरम होने के बाद हम इसमें डालेंगे जीरा, हींग, मेच, अदरक मेच डाल देंगे, अदरक डाल देंगे थोड़ा सालका सबून लेंगे उसके बाद डाल देंगे प्याज और यह सारी रेसिपी, लट्च रेसिपी हैं ब्राउन होने के बाद आलू डाल देंगे आलू को फिर से वैसे ही पकाएंगे जैसे हमने सिम्ला मिर्श में पकाया था धक है 50% पकालेंगे 50% पकने के बाद हम इसमें तब उसके बाद बीन्स डालेंगे नमक डाल देते हैं आलू में बुनते समय ताकि आलू थोड़ी जल्दी गल जाएं अब हम इसमें बारीक कटिवी दो के रख ली थी मैंने ये बीन्स डाल दियें मैंने देखो बीन्स ने हलका सा मुष्चर छोड़ देती है बीन्स भी जैसे सिम्ला मिर्च ने छोड़ दिया था तो यह मैथाड इसका वो ही है जैसे हमने सिम्ला मिर्च बनाई थी तो ऐसे हिलाते रहेंगे और अब हम इसमें डाल देंगे मसाले हल्दी मसाले सब में वही एक जैस नाल ही डाल दिया था अल्वों में और ढकके पका लेंगे के जब अच्छे से पक जाएंD पसके बाद हम इसमें टमाटर में ला देंगे तो टमाटर मीडियम साइड की टमाटर तो इसलिए मैंने दो लिए हैं बड़ा साइज का हो तो आप एक भी डाल सकते हैं डखके पांच मिनट और पका लेंगे आप देख सकते हैं टमाटर बिल्कुल मोश्च हो गया है तो आप चला दीजिए कहीं कुछ भी पानी नहीं डाला है देखा आ आप पांच मिनट वाली रेसिपी हैं जटपट बनके तयार होने वाली थोड़ा सा हरा दनिया डाल देंगे लिजिए आपकी एक ओर लंच रेसिपी बनके तयार है बनाईए आप और खिलाईए घरवालों को साइड डिस में या मेन कोर्स में जैसे आपका मन करता है कितनी यमसी सब्सक्राइब बनके तयार हुई है अब हम चल बना लेते हैं अपनी फिफ्थ नंबर वाली रेसिपी पैन लेंगे पैन में उट डाल लेंगे प्रोसेस सबका सेम होता है जीरा हींग करें अच्छे से मिक्स करेंगे इसके बाद हम डाल देंगे प्याज मिक्स क करेंगे अच्छे से कि आलू डाल देंगे आप आलू लगबग 50 परसेंट पक चुके हैं देख सकते हैं और आप ड़क है मन्दी गैस पर पकाएंगे तो आलू ऐसा ही आराम से पक जाते हैं इसमें डाल देंगे मिर्च हल्दी नमक भी डाल देंगे अभी इसमें साथ के साथ और इसमें गरम मसाला डाल देंगे इस सबजी में हम टमाटव का इस्तमान नहीं करेंगे आप उपर से हम डाल देंगे ये मेथी काटके हमने ली है तो ये मेथी काटके दो के रख ली थी हमने इसको डाल देंगे और ऐसे धख देंगे आम इसको तब तक मेति थोड़ी सी वर्यों हो जाएगी देख सकते हैं कितना पानी छोड़ दिया मेति ने चच्छे से मिक्स करेंगे और मिक्स करते गए जब तक अलुं बिल्कुल नहीं पक जाते तब तक पकाएंगे और नहीं रहेगा इसमें बिल्कुल सूख जाएगा तो आप इस तरह बना सकते हैं अब या लुक अच्छे हैं डखके पका लेते हैं आप देख सकते हैं कितनी ज़्यादा मेती थी और सूखने के बाद कैसी होई देखो आलू एकदम फूट रहे हैं सारे तो आलू पक चुके हैं और पानी बिल्कुल नहीं है सबजी में यमसी एकदम सबजी बनके तयार हुई है तो यह एक आपकी लंच रेसिपी और तयार हु आया है लीजिए खा लीजिए अगर वीडियो पसंद आया है तो प्लीज लाइक शेर कमेंट करके बताईए सबी को नमस्ते और रादे रादे मिलते हैं फिर नई वीडियो के साथ बाई बाई